Hello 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 students, welcome again on our YouTube channel Nobel Institute. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर रिलेटिवली थोड़ा छोटा होने जा रहा है क्योंकि हम लोग एक छोटा सा टॉपिक है उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो अपना टॉपिक है आज का कूलॉम्ब्स लॉ को हम लोग वेक्टर के फॉर्म में लिखना जा रहे हैं, ठीक है ना। तो vector form of Coulomb's law, ठीक है ना, या जो फोर्स है उसको हम लोग वेक्टर फॉर्म में लिखने जा रहे हैं। तो हेडिंग हो गया अपना vector form of Coulomb's law. Vector form of Coulomb's law, ठीक है। अब देखो आप, मान के चलते हैं हमारे पास दो चार्ज है। कितने चार्ज है? दो चार्ज हैं, दो पॉइंट चार्ज है और इनके बीच अपना ये डिस्टेंस है, ठीक है। ये पार्टिकल वन है और ये पार्टिकल टू है और यहाँ पे चार्ज Q1 है और यहाँ पे चार्ज Q2 है और ये इनके बीच की दूरी r है। तो अगर मैं यहाँ से देखना चाहूँ और इस डिस्टेंस को डिनोट करना चाहूँ, ठीक है, इस डिस्टेंस को मैं डिनोट करना चाहूँ तो ये जो डिस्टेंस हो जाएगा, इधर से देख रहा हूँ मैं, इधर से देख रहा हूँ मैं, तो ये डिस्टेंस हो जाएगा R2 two minus R one. Position vector मैं बोल रहा हूँ, आर वन का कुछ पोजीशन वेक्टर होगा, आर टू का कुछ पोजीशन वेक्टर होगा, उसके हिसाब से क्या लिख लिया आपने, R two minus R one. But मैं यहाँ से देखना चाहूँ तो इधर की तरफ जो हो जाएगा हो जाएगा R one minus R two, ये पोजीशन वेक्टर हो जाएँगे, ठीक है। कहीं पे भी देखेंगे आप, लेट us से ये वन का कोई ना कोई पोजीशन वेक्टर है, टू का कोई ना कोई पोजीशन वेक्टर है। वन के पोजीशन वेक्टर को आर वन कह रहे हो आप, टू के पोजीशन वेक्टर को आप आर टू कह रहे हो। तो यहाँ से यहाँ के लिए आपने लिख दिया R two minus R one और ये R one minus R two. अब देखिए आप, अब जो है यहाँ पर एक बात और यहाँ पर गौर करने वाली ये है कि जब आप कूलॉम्ब्स लॉ लिखते हो फोर्स, फोर्स जब आप लिखेंगे तो मैग्नीट्यूड के फॉर्म में तो आप लिखोगे K Q one Q two upon R square, K Q one Q two upon R square. मगर फोर्स का जब फोर्स का जब डिनोट करने जाओगे आप, फोर्स को जब डिनोट करने जाओगे वेक्टर फॉर्म में, तो आपको लिखना पड़ेगा K Q one Q two upon R square. ये मैग्नीट्यूड हो गया। डायरेक्शन किस कैसे दिखाओगे? फोर्स का डायरेक्शन किधर होता है? फोर्स का डायरेक्शन जो है वो लाइन ज्वाइनिंग की तरफ होता है। किधर होता है? लाइन ज्वाइनिंग की तरफ होता है, यानी आर के अलोंग ही होगा। तो फोर्स जो होगा वो आर वेक्टर के अलोंग ही होगा। तो ये आर अगर यूनिट वेक्टर से आपने शो कर दिया, आर अगर यूनिट वेक्टर से आपने शो कर दिया तो आपका ये हो जाएगा फोर्स। तो आर जो है वो यूनिट वेक्टर से आप शो कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। तो ये फोर्स हो गया। अब इसी को आप लिखना चाहो, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? यूनिट वेक्टर को क्या कहते हैं आप? यूनिट वेक्टर जो होगा वो R vector upon magnitude of R vector होता है। यूनिट वेक्टर क्या होगा? R vector upon magnitude of R vector हो जाएगा। तो यहाँ से अगर आप फोर्स के बारे में बात करेंगे तो जो फोर्स हो जाएगा वो हो जाएगा K Q one Q two upon R square, और ये यूनिट वेक्टर को आपने लिख दिया आर वेक्टर अपॉन आर का मॉड, ऐसे भी लिख सकते हो। यानी ये भी आर का मैग्नीट्यूड है, ये भी आर का मैग्नीट्यूड है, तो आप इसको इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, that is the K Q one Q two upon R का क्यूब, या आप इसको और अच्छे तरीके से लिखना चाहें तो आर के मैग्नीट्यूड का क्यूब और ये आर वेक्टर. अब यहाँ पे ये बात आपको डायरेक्शन पता चल गया, आपको मैग्नीट्यूड पता चल गया, सब कुछ पता चल गया, बट गौर करने वाली बात यह है कि Q1 और Q2 जो है वो साइन के साथ पुट करना है। दोनों प्लस है तो कोई बात नहीं, दोनों माइनस है तो भी कोई बात नहीं, एक प्लस है और एक माइनस है तो भी आपको एक प्लस और एक माइनस के साथ रिप्रेजेंट करना है। तो Q1 और Q2 must be with sign. तो Q1 and Q2 must be with sign.
मतलब अगर निगेटिव है तो निगेटिव के साथ, पॉजिटिव है तो पॉजिटिव के साथ। तो ये इसका वेक्टर फॉर्म हो गया। सदिश राशियों के फॉर्म में जो आपने फोर्स को लिखा है वो इस तरह से लिखा है, ठीक है। बट अब अगर आपसे कोई दोस्त आपका कहे सर मैं तो लिखना चाहता हूँ एफ वन टू, मैं क्या लिखना चाहता हूँ, एफ वन टू लिखना चाहता हूँ, तो ये हो जाएगा K Q one Q two upon R one minus R two का वेक्टर फॉर्म का ये क्यूब हो जाएगा और R one minus R two vector हो जाएगा, ये हो, इस तरह से हो जाएगा। एफ वन टू क्या हो जाएगा, K Q one Q two upon R one minus R two का क्यूब और R one minus R two, ये इस तरह से ये वेक्टर, ये मैग्नीट्यूड और ये वेक्टर, यहाँ पे जैसे आपने लिख रखा है, यहाँ पे जैसे आपने लिख रखा है। इन द सेम वे अगर एफ टू वन अगर लिखें हम लोग, एफ टू वन, तो अगेन आप लिख लोगे K Q one Q two upon R two minus R one, इस बार क्या हो जाएगा, R two minus R one का ये इस बार मैग्नीट्यूड होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, R two minus R one vector form में। तो ये R two minus R one vector form में ये इस तरह से हो जाएगा। तो अगर एफ वन टू या एफ टू वन की तरीके से लिखना है तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, अदरवाइज आपके पास ये वाला फॉर्मूला भी है। अच्छा, के क्या होता है, के क्या होता है, one by four pi epsilon naught. के क्या होता है, one by four pi epsilon या एप्साइलन नॉट. एप्साइलन के बारे में भी थोड़ा सा बात करना ज़रूरी है, चलिए एप्साइलन के बारे में भी थोड़ा सा बात कर लेते हैं, ठीक है। बट यहाँ तक की चीज़ें आपको क्लियर हो जानी चाहिए। एप्साइलन को हम लोग बोलते हैं, एप्साइलन को हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, परमिटिविटी, और इसको बोलते हैं विद्युतशीलता, विद्युतशीलता, विद्युतशीलता।
या फिर इसका एक और नाम है dielectric constant, dielectric constant, इसको बोला जाता है परावैद्युतांक, परावैद्युतांक, परावैद्युतांक। परमिटिविटी या डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, इसको क्या बोला जाता है? परावैद्युतांक। ठीक है, चलिए, तो ये आपने जो के के लिए लिखा है one by four pi epsilon, ये होता है। ठीक है, एप्सिलॉन क्या होता है? एप्सिलॉन जो होता है वो होता है प्रॉपर्टी ऑफ मीडियम। एप्सिलॉन क्या होता है? प्रॉपर्टी ऑफ, एप्सिलॉन क्या होता है? Property of, property of medium होता है। ये अलग-अलग मीडियम के लिए इसकी वैल्यू अलग-अलग होती है। ठीक है, इसकी ये प्रॉपर्टी है मीडियम की, क्या करता है ये? परमिट करता है अपने एटम को कि वहाँ पर जाकर जो दो मीडियम, दो चार्ज पार्टिकल हैं उनके बीच में कुछ डिस्टरबेंस क्रिएट करे, जिससे उनके बीच का जो इंटरेक्शन है वो कम हो सके। यानी एप्सिलॉन एबिलिटी है जो कि दो चार्ज पार्टिकल के बीच में जाकर जो भी फोर्स लग रहा है या इंटरेक्शन फोर्स लग रहा है, हमें नहीं पता कि अट्रैक्शन है या रिपल्सन है, जो कुछ भी हो रहा है उसको वो रिड्यूस करवाना चाहता है। ठीक है, तो ये क्या करता है? परमिट करता है, इसीलिए इसका नाम क्या है? परमिटिविटी है। जैसे दो चार्ज पार्टिकल हैं, दो चार्ज पार्टिकल हैं Q1 और Q2, ये किसी मीडियम में रखे गए हैं, Q1 और Q2 ये किसी मीडियम में रखे गए हैं। लेट अस से ये मीडियम इनका R है, मतलब आर डिस्टेंस पे किसी मीडियम में रखे गए हैं। ठीक है, मान के चलते हैं वो मीडियम कौन सा है, कोई सा, कोई लिक्विड के फॉर्म में मान लीजिए कि किसी लिक्विड फॉर्म में ये रखे गए हैं, ये किसी लिक्विड में ऐसे रखे गए हैं, ये मीडियम हो गया, ये जो है ये कोई लिक्विड हो गया लेट अस से।
तो ये लिक्विड की ये प्रॉपर्टी हो गई कि लिक्विड के मॉलिक्यूल्स Q1 और Q2 के बीच होने वाले इंटरेक्शन फोर्स को कम कर सकें, उसमें रेजिस्टेंस ला सकें। तो लिक्विड के मॉलिक्यूल्स अप, लिक्विड अपने मॉलिक्यूल्स को परमिट करता है कि जाकर इनके बीच फोर्स को रिड्यूस करो, जो भी फोर्स लग रहा है। तो एप्सिलॉन जो है वो प्रॉपर्टी ऑफ मीडियम है। एप्सिलॉन क्या है? प्रॉपर्टी ऑफ मीडियम है जो परमिट करता है अपने एटम्स को या अपने मॉलिक्यूल्स को कि वहाँ पर जाए और उनके बीच होने वाले इंटरेक्शन को, होने वाले इंटरेक्शन को कम करे। तो क्या बोल सकते हैं, ये परमिट करता है अपने मॉलिक्यूल्स को, अपने सिस्टम को कि वहाँ पर जाए और उनके बीच होने वाले इंटरेक्शन को क्या कर सके, रिड्यूस कर सके। ठीक है, तो ये हो गया प्रॉपर्टी ऑफ मीडियम। ऑब्वियस सी बात है अलग-अलग मीडियम के लिए इसकी वैल्यू जो होगी वो क्या होगी, अलग-अलग होगी। ठीक है, और ये भी पता है आपको कि मिनिमम वैल्यू एप्सिलॉन की, एप्सिलॉन नॉट जो है वो क्या होगा, मिनिमम वैल्यू होगा। ठीक है, 8.85 into ten to the power minus twelve होता है, 8.85 into ten to the power minus twelve होता है। इसका यूनिट जो होगा वो ठीक उल्टा होगा, किससे, के की यूनिट से। आप समझ पा रहे हो कि आपने फोर्स के लिए क्या लिखा था, ऐसे लिख लो आप अगर लिखना चाहो तो, one by four pi epsilon Q one Q two upon R square. तो एप्सिलॉन की यूनिट के लिए अगर आप बात करें, newton metre square upon coulomb square. Newton ये इधर आ जाएगा, उल्टा लिख दिया मैंने, coulomb square upon newton metre square. Epsilon के लिए मैं बात कर रहा हूँ, coulomb square upon newton metre square. के की यूनिट के लिए बात करेंगे, ये के की यूनिट के लिए बात करेंगे तो आप क्या कहोगे, newton metre square upon coulomb square, यानी ठीक उल्टा हो जाता है, क्योंकि आप समझ पा रहे हो इसी को आप के बोल रहे हो, तो जो के का यूनिट होगा वो उल्टा होगा एप्सिलॉन का। ठीक है, तो ये जो एप्सिलॉन नॉट है वो फ्री स्पेस में इसकी परमिटिविटी है। ठीक है ना, कहाँ पे है, Permittivity of free space, permittivity of free space, या आप इसको वैक्यूम बोल सकते हो, या कई बार यही हम लोग एयर भी में भी इसी को यूज कर लेते हैं। ठीक है ना, लगभग लगभग यही वैल्यू आ जाती है। तो ये आपके पास इस तरह से बातें हो गई हैं। ठीक है, किससे रिलेटेड, परमिटिविटी से। ठीक है, अच्छा एक और बात समझिए जरा, एक और बात बिल्कुल आराम से समझते हैं कि अगर मैं कहूँ कि सर फोर्स की जो वैल्यू है वो क्या है? One by four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. अगर मैं ये एप्सिलॉन not लिख दूँ तो ये जो फोर्स होगा वो कहाँ पर होगा? ये दो चार्ज पार्टिकल के बीच लगने वाला फोर्स जो है वो वैक्यूम में है या फ्री स्पेस में है या निर्वात में है, ऐसा कुछ। बट अगर मुझे किसी मीडियम के लिए लिखना है, किसके लिए लिखना है? किसी मीडियम के लिए, तो मैं क्या लिखूंगा? Force between two charge particle in any medium will be equal to one by four pi epsilon Q one Q two upon R square, ऐसा कुछ हो जाएगा। तो ये फोर्स किसमें है? आप लिख लो, वैक्यूम में है, और ये फोर्स किसमें है? इन एनी मीडियम है। ठीक है, एक कॉन्सेप्ट आता है रिलेटिव परमिटिविटी का। अच्छा, एक बात तो ये मैंने बताया नहीं कि ये जो वैल्यू होती है वो लीस्ट वैल्यू होती है। क्या होती है सर? लीस्ट वैल्यू होगी। ठीक है, तो 8.85 जो वैल्यू है वो लीस्ट वैल्यू है। ठीक है, ये जो है सबसे कम वैल्यू है, जो भी मीडियम वगैरह होगा लीस्ट वैल्यू है। जो भी कोई मीडियम होगा उसकी वैल्यू हमेशा एप्सिलॉन not की वैल्यू यानी 8.85 point eight five into ten to the power minus twelve से हमेशा इसकी वैल्यू ज़्यादा ही होगी। ठीक है, तो यहाँ पे एक टर्म आ जाता है रिलेटिव परमिटिविटी। क्या आ जाता है सर? रिलेटिव परमिटिविटी। इस पे बात करेंगे, मगर एक टर्म जो है वो रिलेटिव परमिटिविटी की बात कर लें आप जरा। रिलेटिव परमिटिविटी, ठीक है, रिलेटिव परमिटिविटी, इसको क्या बोलेंगे? सापेक्ष विद्युतशीलता। क्या बोलेंगे? सापेक्ष विद्युतशीलता। ठीक है, एप्सिलॉन आर से डिनोट करेंगे। तो जो रिलेटिव परमिटिविटी है वो किसी मीडियम में, किसी मीडियम में जो परमिटिविटी है और जो वैक्यूम में परमिटिविटी है उनका रेशियो होगा। उनका क्या होगा? रेशियो होगा। तो किसी मीडियम में और ये वैक्यूम में इनका जो रेशियो होगा वो क्या कहलाएगा? रिलेटिव परमिटिविटी कहलाएगा। क्या कहलाएगा? रिलेटिव परमिटिविटी कहलाएगा। ठीक है, तो जो एप्सिलॉन आर होगा वो एप्सिलॉन कोई मीडियम और उसी मीडियम में एप्सिलॉन और वैक्यूम में एप्सिलॉन का रेशियो होगा। और आपने कहा ये जो वैल्यू है वो लीस्ट वैल्यू है, सबसे कम वैल्यू है। तो जो भी मीडियम की वैल्यू होगी वो हमेशा इससे ज़्यादा होगी। तो इसका मतलब जो एप्सिलॉन आर होगा वो हमेशा एक से बड़ा होगा, हमेशा एक से वैल्यू उसकी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो एप्सिलॉन आर मीडियम में क्या एप्सिलॉन है और वैक्यूम में क्या एप्सिलॉन हो, उनका रेशियो होगा और हमेशा इसकी वैल्यू क्या होगी, एक से ज़्यादा होने जा रही है। ठीक है, ये बात गौर करेंगे। अब वापस आ जाते हैं। ठीक है, अब इनका रेशियो देखें आप, इनका रेशियो मैं लिखना चाहता हूँ, ये किसी मीडियम में हो गया। ठीक है, अब मैं लिखना चाहता हूँ F naught upon F M, F naught upon F M. तो आप देखें ये Q one Q two R square, Q one Q two R square गायब हो जाएगा, one by four pi epsilon, one by four pi, one by four pi गायब हो जाएगा। तो ये हो जाएगा वन बाई एप्सिलॉन नॉट और ये वन बाई एप्सिलॉन एम। तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन किसी मीडियम में और एप्सिलॉन नॉट, यानी ये क्या हो जाएगा, ध्यान से देखो आप, तो ये हो जाएगा रिलेटिव परमिटिविटी। क्या हो जाएगा, रिलेटिव परमिटिविटी। यानी आप यहाँ पे ये बात कह सकते हैं, यानी आप यहाँ पे ये बात कह सकते हैं कि एफ एम जो होगा वो F naught upon epsilon R हो जाएगा। एफ एम जो होगा वो क्या हो जाएगा, F naught upon epsilon R. अब आप देखो एप्सिलॉन आर की वैल्यू हमेशा क्या होगी, एक से ज़्यादा होगी, तो एफ एम हमेशा एफ नॉट से क्या होगा, छोटा होगा। अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे एफ एम बड़ा है कि एफ नॉट बड़ा है, तो आप कहोगे कि एफ नॉट बड़ा है। तो परमिटिविटी क्या कर रहा है, वैक्यूम में जो फोर्स लग रहा है और किसी मीडियम में जो फोर्स लग रहा है, वो मीडियम वाले फोर्स में परमिटिविटी कहता है कि जाओ जाओ, अपने मॉलिक्यूल से कहता है कि जाओ जाओ, तुम उनके बीच लगने वाले फोर्स को क्या कर दो, रिड्यूस कर दो। तो जिसका परमिटिविटी जितना ज़्यादा होगा, रिलेटिव परमिटिविटी जिसका जितना ज़्यादा होगा, उसमें फोर्स उतना ही कम होता जाएगा। और सबसे ज़्यादा फोर्स दो चार्ज पार्टिकल के बीच में कहाँ पर लगेगा, वैक्यूम में लगेगा, ठीक है, या जिसको आप निर्वात कहते हो, निर्वात में लगेगा, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल आपको क्लियर हो जानी चाहिए। अब हम लोग इनके ऊपर एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं। न्यूमेरिकल अच्छा न्यूमेरिकल है, तो जो बच्चे बिल्कुल बेसिक लेवल के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, जैसे कि सी यू ई टी की तैयारी कर रहे हैं, तो उस लेवल का क्वेश्चन नहीं है, बट हाँ उसके बाद भी अगर आप नीट या जेई इन सब चीज़ों की तैयारी कर रहे हो तो उनके लिए ये क्वेश्चन है, ठीक है। सी यू ई टी वाले बच्चे भी देख लें, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो यहाँ पे छुपा ही है।
पढ़ लीजिए जरा क्वेश्चन क्या है। Two identical spherical charge metallic sphere are hang by string and the string makes 60 degree with each other in vacuum. When the whole arrangement is kept in liquid of density 0.5 gram per centimeter cube, cc का मतलब centimeter cube, the angle remains same. Calculate dielectric परावैद्युतांक of liquid given है density of sphere 1.5 gram per centimeter cube. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मैं आपको एक बार हिंदी में समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। दो आइडेंटिकल स्फेरिकल बॉल है, ठीक है, दो आइडेंटिकल स्फेरिकल बॉल है, दो आइडेंटिकल स्फेरिकल बॉल है, ठीक है। ये एक बॉल यहाँ पे है और ये एक बॉल यहाँ पे है, ये ऐसे दो बॉल ऐसे हैंग है, ठीक है। अच्छा, सिमिलर नेचर के चार्ज पार्टिकल हैं तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे, एक दूसरे को प्रतिकर्षण बल से शो करेंगे। तो ये इसका मतलब ये है कि ये ऐसे नहीं होगा, ये कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये आपको लॉजिक लगा लेना है, क्योंकि ये एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपेल करेंगे, ठीक है। तो ये एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, रिपेल कर रहे हैं, इसलिए जो सही डायग्राम बनना चाहिए वो इस तरह से बनना चाहिए। सही डायग्राम जो बनना चाहिए वो इस तरह से बनना चाहिए, ठीक है। ठीक है, ये डायग्राम सही बनना चाहिए, ठीक है। अब ये हमारे पास इस तरह से बातें हो गई हैं, ठीक है। अब आप देखो ये चार्ज पार्टिकल इस तरह से हो गया। अब क्वेश्चन पे वापस आ जाओ आप। Two identical spherical charge metallic sphere are hang by string and the string makes 60 degree with each other in vacuum. तो ये 60 डिग्री क्रिएट कर रहा है, कितना क्रिएट कर रहा है, 60 डिग्री, यानी इनके बीच का जो एंगल आप देख पा रहे होंगे, ये जो एंगल है वो है 60 डिग्री। कितना है, 60 डिग्री, ठीक है। अब आप देखो इसको थीटा मान लीजिए, इसको क्या मान लीजिए सर, ये थीटा है और थीटा की वैल्यू कितनी है? 60 डिग्री। इसके ऊपर चार्ज सेम चार्ज हो जाएगा क्योंकि आइडेंटिकल है, ठीक है। यहाँ तक आपको पहली लाइन से समझ में आ जानी चाहिए। फिर से मैं पढ़ रहा हूँ, two identical spherical charge metallic sphere are hang by string and the string makes an angle 60 with each other in vacuum. अब whole arrangement, when the whole arrangement is kept in liquid, अब पूरा का पूरा अरेंजमेंट किसमें रखा गया है? लिक्विड में रखा गया है, जिसकी डेंसिटी इतना है। अभी भी एंगल सेम रह गया। अब देखो आप ध्यान से समझो इस बात को, अगर मैं इस सिस्टम को पूरा का पूरा सिस्टम, पूरा का पूरा सिस्टम मैं इसको किसी लिक्विड में रख दिया, ये कहाँ पर है? ये है वैक्यूम में, ये है वैक्यूम में, ये कहाँ पर है? किसी लिक्विड में है। तो अब ये बताओ, इनके बीच लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स पहले के मुकाबले कम हो जाएगा। यहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। यहाँ पर अट्रैक्शन फोर्स या रिपल्सन फोर्स, अट्रैक्शन या रिपल्सन, रिपल्सन बात करो क्योंकि सेम नेचर है तो रिपल्सन। यहाँ पे जो रिपल्सिव फोर्स है वो क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। यहाँ पे भी रिपल्सिव फोर्स क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। वेरी सॉरी, यहाँ पे जो भी रिपल्सिव फोर्स है, let us से यहाँ पे रिपल्सिव फोर्स है एफ वन और यहाँ पे रिपल्सिव फोर्स है एफ टू, तो एफ टू का मैग्नीट्यूड कम हो जाएगा एफ वन के मैग्नीट्यूड। जब दो चार्ज पार्टिकल के बीच का रिपल्सिव फोर्स कम हो जाएगा तो आपको नहीं लग रहा है कि ये पास पास आ जाएँगे? और जब ये पास पास आ जाएँगे और ये जब ये पास पास आ जाएँगे तो जो एंगल क्रिएट होगा, मतलब जो ऐसे बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा। तो अब एंगल कितना क्रिएट हो रहा है? 60 ही या 60 से कम? 60 से कम। मगर गौर करो, क्वेश्चन बोल रहा है कि द एंगल रिमेन सेम। ये बात क्वेश्चन ने कैसे बोल दिया? एंगल जो है वो सेम बना रहेगा। फिर से समझिए भाई, चार्ज पार्टिकल के बीच जो भी रिपल्सन फोर्स यहाँ पर है वो यहाँ पर कम हो जाएगा। तो जब ये मॉलिक्यूल्स और ये मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को कम फोर्स से रिपेल कर रहे होंगे तो ये पास पास आ जाएँगे, और ज़्यादा फोर्स लग जाएगा तो ये दूर चले जाएँगे। और जब ये पास पास आएँगे तो एंगल कम नहीं हो जाएगा, बिल्कुल कम हो जाएगा।
मगर समझो आप, क्यों क्वेश्चन ने बोला कि एंगल सेम है? क्योंकि किसी लिक्विड में इनके ऊपर एक बाउंसी फोर्स भी तो लगाएगा। क्या लगाएगा? बाउंसी फोर्स लगाएगा। ड्यू टू बाउंसी फोर्स ये वापस से कहाँ आ जाएँगे? इधर की तरफ आ जाएँगे। अब बात समझ में आ गई होगी। Due to the bouncy force ये किधर आ जाएँगे? वापस से उसी पोजीशन में आ जाएँगे। इसीलिए बोला जा रहा है कि जो एंगल है वो क्या होगा? सेम होगा। ठीक है, चलिए मेरे ख्याल से अब बातें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, हाँ, तो अब बताना है कि इस लिक्विड का डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या होगा। एंगल सेम है। ठीक है, चलिए फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। क्या बनाते हैं? फ्री बॉडी डायग्राम यहाँ पे पहले बनाते हैं। ये एक चार्ज पार्टिकल लिया आपने, ठीक है, इसका एक मास होगा तो हम लोगों ने नीचे लगा दिया एम जी। इसके ऊपर एक रिपल्सिव फोर्स लग रहा होगा, वैक्यूम में है तो एफ नॉट लगा दिया। और कोई फोर्स? इसके ऊपर एक टेंशन वाला फोर्स लग रहा होगा। क्या लग रहा होगा? टेंशन वाला फोर्स। ठीक है, ये टेंशन लग रहा होगा। इसकी वजह से? रस्सी की वजह से, रस्सी की वजह से एक टेंशन फोर्स लग रहा होगा। एंगल को रिजॉल्व करो जरा सा, एंगल को देखो, ये 60 है ना, तो इसका जब बाइसेक्ट करोगे तो ये कितना आ जाएगा? 30 हो जाएगा। और ये, ये 30 हो गया तो ये कितना हो जाएगा? अगेन 60 हो जाएगा। फिर से देखो, 60 है, बाइसेक्ट किया तो 30, ये 90 पहले से ही है तो 30, अब ये 60 होगा तभी तो मिलकर 180 बन पाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप कह रहे हैं ये वाला एंगल, ये वाला जो एंगल है, सॉरी, तो कहाँ से गायब करें, यहाँ से गायब कर रहे हैं। ये जो एंगल है ये एंगल 60 बन जाना चाहिए। ये एंगल क्या हो जाना चाहिए? 60। लेट्स से थीटा पे बात कर लेते हैं कि सर थीटा ही है, थीटा की वैल्यू कितनी है? 60, तो ये 60 हो गया। अब इधर की तरफ टी कॉस थीटा हो जाएगा और इधर की तरफ टी साइन थीटा हो जाएगा।
और बैलेंस कंडीशन में है, कोई गड़बड़ी है नहीं, तो आप लिख सकते हो T sine theta M G और T cos theta F naught. Divide कर लीजिए, तो डिवाइड करने पे टी टी कैंसिल हो जाएगा, साइन थीटा कॉस थीटा क्या हो जाएगा, tan theta M G upon F naught, M G upon F naught, ठीक है, ये हो जाएगा। इसको चलिए इक्वेशन नंबर वन दे दिया आपने, क्या दे दिया नंबर वन, ठीक है, इसको हमने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। चलिए अब यहाँ पर देख लें आप जरा, बिल्कुल सेम चीज़, फ्री बॉडी डायग्राम आपको बनाने आना चाहिए। तो ये मॉलिक्यूल्स है, ये चार्ज पार्टिकल, इसका अपना एक वेट होगा एम जी, इसके ऊपर लगने वाला इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स चलिए हमने एफ एम बोल दिया क्योंकि ये किसी लिक्विड में है, किसी मीडियम में है, ठीक है। क्या अब टेंशन अब भी वही रहेगा? नहीं, टेंशन वो नहीं रहेगा, टेंशन कोई और आ जाएगा। क्यों टेंशन कोई और आ जाएगा? बिकॉज इसके ऊपर एक बाउंसी फोर्स भी तो आ गया है। इसके ऊपर क्या आ गया है? एक बाउंसी फोर्स भी आ गया है। क्या आ गया है? बाउंसी, उत्प्लावन बल जिसको बोलते हैं, ये इधर की तरफ। एंगल वही है जी सर, एंगल वही है। क्वेश्चन बोल रहा है कि एंगल जो है वो वही है, एंगल के साथ कोई छेड़खानी नहीं होनी चाहिए। तो ये एंगल थीटा है, तो इधर की तरफ क्या हो गया, टी कॉस थीटा, और इधर की तरफ क्या हो गया, टी साइन थीटा। तो अगर मैं देखूं टी साइन थीटा के लिए मैं इंटरेस्टेड हूं, अगर मैं टी साइन थीटा के लिए इंटरेस्टेड हूं तो ये हो जाएगा M G minus F B, M G और एफ बी, ठीक है। और अगर मैं टी कॉस थीटा के लिए इंटरेस्टेड हूँ तो ये हो जाएगा एफ एम। डिवाइड कर लें आप, अच्छा टी नहीं होगा, टी डैश होगा, सॉरी टी डैश होगा। डिवाइड कर लीजिए तो ये टेन थीटा आ जाएगा, टेन थीटा आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, टी डैश टी डैश गायब हो जाएगा, और ये M G minus F V upon F M हो जाएगा। ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। अब इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में दोनों जगह टेन थीटा ही है, तो दोनों को बराबर कर लो।
From equation one and equation two. ठीक है, इधर क्या हो जाएगा? M G upon F naught और इधर क्या हो जाएगा? M G minus F B upon F M. ठीक है, मैं क्या कर रहा हूँ सर, एफ एम को इधर भेज दिया, तो एफ एम इधर चला गया तो F M upon F naught हो जाएगा, और ये इधर आ गया तो क्या लिखोगे आप, M G upon M G minus F B, ये लिख दिया आपने। ठीक है, अब आप क्या करो, एम जी से डिवाइड कर लो। क्या किया आपने, एम जी से डिवाइड कर लिया, तो ये हो गया one upon one minus F B upon M G. और F M upon F B क्या हो गया, F M upon F B क्या हो गया, F M upon F B क्या हो गया, F M upon F naught upon F M क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन आर हो जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे इसको क्या लिख सकते हैं, एफ एम अब F naught upon F M epsilon R लिख दिया। अब आपके पास बाउंसी फोर्स है और एम जी है, तो बाउंसी फोर्स देखें आप क्या लिख सकते हैं आप, जो बाउंसी फोर्स होगा जिसको आप उत्प्लावन बल ही कहते हैं, वो rho of the fluid G और वॉल्यूम होता है। बाउंसी फोर्स क्या होगा, rho of the fluid G और वॉल्यूम। अच्छा, एम जी को क्या लिख सकते हैं, एम को आप लिख सकते हैं रो ऑफ द बॉडी और वॉल्यूम। मास क्या होता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम होता है। मास क्या होगा, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, और जी आपके पास एज इट इज पड़ा हुआ है। अब दोनों को डिवाइड करके देख लें आप, F B upon M G, तो ये रो ऑफ द फ्लूइड यानी डेंसिटी की डेंसिटी फ्लूइड की और डेंसिटी बॉडी की। आपके सवाल में देखिए डेंसिटी फ्लूइड की दी गई है 0.5 और बॉडी की डेंसिटी दी गई है 1.5। यूनिट सेम है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप इसको लिख लें 0.5 और ये 1.5, तो ये हो जाएगा वन बाई थ्री जैसा कुछ। वापस आइए, तो ये जो एप्सिलॉन आर है जिसे आप रिलेटिव परमिटिविटी या परावैद्युतांक कहते हैं, वो हो जाएगा वन बाई थ्री। तो ये क्या हो जाएगा, टू बाई थ्री हो जाएगा, थ्री ऊपर चला जाएगा तो थ्री बाई टू, जिसको आप वन पॉइंट फाइव भी कह सकते हैं, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है।
तो रिलेटिव परमिटिविटी जिसको आप परावैद्युतांक कहते हैं, ये आपके पास इस तरह से हो जाएगा। क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है बट हाँ कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन ज़रूर है, ठीक है। तो इसको आप इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे की बात करेंगे, ठीक है। तो बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Have a nice day, thank you.